अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे, मज़े में होंगे। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। काफ़ी दिन बाद हमारी मुलाकात हो रही है। आज मैं लेके आया हूँ एक नई यूनिक डिश आप लोगों के लिए। हो सकता है आप में से बहुत सारे लोगों ने ये ना देखा हो ना इसको खाया हो। थंबनेल देख के तो आप लोगों ने अंदाज़ा लगा ही लिया होगा। हाँ जी, मैं बात कर रहा हूँ इन लाल बादामों की। तो जो इसको पहली बार देख रहे हैं, मैं बता दूं कि सबसे पहले इसके ऊपर का हिस्सा खाया जाता है, फिर उसके बाद इसके अंदर से निकलती है गुठली। उस गुठली के ऊपर भी जो इसका रह जाता है बचा कुचा, उसको भी खाया जाता है। फिर उस गुठली को तोड़ा जाता है, उस गुठली के अंदर से क्या निकलता है, उसके अंदर से निकलती है एक लंबी सी बादाम। इसी वजह से इसको कहते हैं लाल बादाम। अब इसको खाने के दो तरीके हैं, या तो मैं इसको ऐसे ही खा लूँ, लेकिन नहीं, मैं इसके अंदर कुछ चटखारे ऐड करके और मज़े लेके खाता हूँ, क्योंकि मेरे जैसे लोग जब तक अपने खाने में मसाला ऐड ना करें ना, हमारा खाना हज़म नहीं होता। तो आज मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं इसको कैसे खाऊंगा।
ओके।
तो भाई इसमें से हम तीन बादामें ले लेते हैं, बाकी छोड़ देते हैं। अब हम इसको जिस तरीके से हम आम को काटते हैं उसी तरीके से इसको काटेंगे। ये आप देख सकते हैं कि मैंने इसके छोटे छोटे पीसेस कर दिए हैं। अब मैं अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए इसके अंदर कुछ चटखारे ऐड करूँगा। तो भाई इसके साथ आता है ये मसाला, मैं इसके ऊपर मसाला छिड़कूँगा।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो भाई जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने इसमें मसाला डाल दिया, लेकिन इतना सा मसाला मेरे जैसे बंदे के लिए कहाँ काफ़ी होता है। अब मैं इसके अंदर थोड़ा सा साइड पे भी मसाला डालूंगा। तो यार मसाला तो हम डाल चुके हैं। अब इसके टेस्ट में मज़ीद चार चांद लगाने के लिए मैं इस पर कुछ और भी डालूंगा। मैं छिड़कूंगा इसके ऊपर कुछ लेमन, क्योंकि मुझे इसको मज़ीद चटपटा और चटखारेदार बनाना है। सबसे पहले हम लेमन डालेंगे इन टुकड़ों के ऊपर। जब हमने इसके ऊपर लेमन डाल लिया, फिर हम डालेंगे जो साइड पे हमने मसाला डाला है ना, इसके ऊपर भी थोड़ा सा लेमन हम डालेंगे। तो यार इतनी मेहनत और मुशक्क़त के बाद मेरी ये डिश तैयार हो चुकी है। अब मैं इसको नोश फरमाऊँगा। तो यार ये आप देख सकते हैं हमारा पूरा मसाले के साथ ये तैयार है। अब इसको थोड़ा सा साइड पे भी मसाला लगाएंगे और फिर खाएंगे। एक और खा लूँ फिर बताता हूँ। मज़ा आ गया।
चल झूठा।
खैर ये तो मेरा खाना चलता रहेगा। ये होती है इसकी गुठली, आप देख सकते हैं इसके ऊपर आसपास भी इसका जो है बादाम लगी हुई है। तो हम पहले इसको खाएंगे। कैसे खाएंगे? वही तरीके से खाएंगे जैसे हम खाते हैं। साइड पे जो मसाला है उस पर हम लगाएंगे इसको और फिर हम
मजेदार।
अच्छा, मैं आपको एक और चीज़ बता दूं, इस गुठली को जब आप खाएंगे ना तो इसके ऊपर ये रेशे होते हैं, ये रेशे चबाई नहीं जाते, तो इनको आप निकाल के फेंक दें और जो इसके रेशों के अलावा जो इसके ऊपर बादाम बाकी है वो आप खा लें। जब आप पूरा खा खा के इसको थक जाएंगे ना, फिर हम इस गुठली को तोड़ेंगे। फिर इस गुठली को तोड़ने के बाद क्या निकलेगी, इसमें से बादाम निकलेगी, जो मैं पहले से आपको बता चुका हूँ।
One eternity later.
तो यार इस गुठली को मैं जितना साफ़ कर सकता था वो मैं कर चुका हूँ और इसकी शक्ल कुछ ऐसी हो गई है। जिस तरीके से हम आम की गुठली खाते हैं ना, इसका भी वैसे ही हिसाब किताब है। तो मैं जितना इसको खा सकता था वो मैंने खा लिया। अब बारी है इस बादाम इसकी गुठली को तोड़ने की। अच्छा, कभी कभी ऐसा होता है कि इसकी गुठली इतनी हार्ड नहीं होती, आप अपने दांतों से भी इसको तोड़ सकते हैं, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा हार्ड हो तो आप किसी भारी चीज़ से इसको तोड़ें, वरना आपके दांत भी साथ में निकल आएंगे।
ठीक है, समझ गया।
तो अब हम इसको ट्राई करते हैं। ये टूट चुकी है, ये आप देख सकते हैं। इसके अंदर से निकली है ये बादाम और इसके कुछ छोटे छोटे टुकड़े भी हैं।
अरे बस कर भाई।
तो गाइस उम्मीद करता हूँ आपको मेरी आज की चटपटी सी चटखारेदार वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लें, कमेंट कर लें, सब्सक्राइब तो लाजमी कर लो यार। इंशाल्लाह मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।